भारत देश दिन पर दिन तरक्की कर रहा है। एक ओर महिला और पुरुषों को बराबर का दर्जा दिया जा रहा है तो दूसरी ओर समाज के कुछ गलत लोगों की वजह से महिलाओं को आज भी अपमान सहना पड़ता है। ऐसी ही एक पीड़ित महिला की कहानी आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं। हमारे संवाददाता विशाल गोस्वामी से खास बातचीत में पीड़ित महिला ने क्या कुछ कहा, आप भी जानिए।
शादी विवाह शादी विवाह हमारे समाज में और भारत के इतिहास में अपने आप में शुरू से ही एक सभ्यता रही है, एक संस्कृति रही है। लेकिन हमारे समाज में आज भी लोग शादी विवाह को मजाक बनाने में लगे हुए हैं तार तार करने में लगे हुए हैं। शादी सात वचन, सात कस्मों का एक बंधन होता है, लेकिन समाज के कुछ तत्व इस बंधन, इन वचनों को ना समझने की डोर में लगे हुए हैं और ना समझ पा रहे हैं। इसी दुख से पीड़ित और इसी विवाह से पीड़ित एक महिला हमारे साथ हैं, दीपमाला जी। उन वो कहीं ना कहीं अपने रिश्ते को लेकर परेशान हैं। आइए बात करते हैं उनसे। दीपमाला जी। जी स्वागत है दर्पण न्यूज़ मैम, क्या परेशानी है आपके इस वैवाहिक जीवन में?
जी। Thank you. सर मेरे हस्बैंड ने दूसरी शादी कर ली है और उसके कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह मुझे जब मिले, जब मैंने उनसे बात की तो मुझे बिल्कुल कोऑपरेट नहीं किया गया, ससुराल वालों की तरफ से कोई बातचीत नहीं की गई, जिसकी वजह से मुझे फाइनली वुमेन सेल जाना पड़ा।
आप पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, किस सन में आपकी शादी हुई थी?
मेरी शादी 8 मई 2006 में हुई थी।
तो शादी का आपका जो जर्नी थी, स्टार्टिंग का वक्त था, वो कैसा था?
शादी के जर्नी बहुत अच्छी थी, एक नॉर्मल हस्बैंड वाइफ जैसे लाइफ जीते हैं, आराम से था। थोड़ा स्ट्रगलिंग पीरियड ज़रूर था लेकिन बहुत अच्छा था। दो बेटियाँ हैं मेरी और मतलब ऐसी कोई परेशानी हमारे बीच में कभी थी ही नहीं, ना फाइनेंस को लेके, ना हमारे आपस में रिलेशन भी कभी ख़राब नहीं थे जिसकी वजह से ऐसा कुछ महसूस हो सके कि हमारी शादी में कोई प्रॉब्लम आ सकती है।
तो कभी आपको ऐसा लगा नहीं कि आपके पति का व्यवहार ऐसा है कि उनका नेचर ऐसा है कि वो आपको कोऑपरेट नहीं करते हैं या आपको समझते नहीं हैं या बच्चों के प्रति उनका कभी कोई ध्यान नहीं है, कुछ अभी कैसे ऐसा महसूस हुआ?
हाँ, नहीं पहले सब कुछ ठीक था, कोऑपरेट करते थे, फैमिली से कोऑपरेट करते थे, लेकिन आफ्टर 2016 जब मेरी छोटी बिटिया हुई है, उसके बाद से उनका नेचर थोड़ा-थोड़ा बदलना शुरू हो गया, घर पे टाइम नहीं देना, क्योंकि मेरे हस्बैंड नेटवर्किंग कंपनीज़ में काम करते तो मोस्ट ऑफ द टाइम हमेशा बाहर रहते थे। तो घर में टाइम देना वैसे भी नहीं हो पाता था, लेकिन जब इस बारे में बातचीत होती थी तो फिर लड़ाई झगड़े करना, फिर धीरे-धीरे जब ये मैटर बढ़ते गए, मारपीट करना, गाली-गलौज करना, घर से निकाल देना वगैरह वगैरह, बहुत सारी बातें बढ़ती चली गई फिर हमारे बीच में, लेकिन एक्चुअल जो रीज़न था वो नहीं पता चल पाया।
मतलब आप ये कहना चाहते हैं शादी का जब आपकी शादी हुई थी उसके कई सालों तक कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी, सब कुछ ठीक चल रहा था, घर उनका पूरा ध्यान अपने घर पर रहता था, गृहस्थी पर रहता था, बच्चों पर रहता था।
हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं, सब कुछ अच्छा चल रहा था। हाँ जी, हाँ जी।
तो आप मेरे को अब ये बताइए कि फिर आपको कैसे मालूम पड़ा कि उनके उनके व्यवहार में उनके नेचर में अंतर आता जा रहा है?
उनके व्यवहार में इसलिए अंतर लगने लगा, जैसे फ़ोन करो, आउट ऑफ स्टेट होते हैं, मेरठ हैं, जयपुर वगैरह में इनका सारा काम होता था, तो जब भी मैं उन्हें फ़ोन करती थी फ़ोन नहीं उठाना, जब भी रात को 1-2 बजे फ्री होना तो जस्ट मैसेज डाल देना, बच्चों से बात नहीं करना, और ज़्यादा क्वेश्चन पूछो तो फ़ोन नंबर ब्लैक लिस्ट में डाल देना, और घर नहीं आना, घर के आने के लिए बोलो तो गाली गलौज, फ़ोन पे ही बदतमीज़ी शुरू कर देना, और आना भी तो अगर दिल्ली में कोई मीटिंग, ऑफिशियली मीटिंग है तो अदरवाइज़ 1-2 दिन के लिए आना, नहीं तो घर भी नहीं आना।
शादी के कितने सालों बाद ये बदलाव चालू हो गए?
ये 2016, 2016 से हमारी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम शुरू हो गई थी, सिर्फ टाइम को लेके, कि क्योंकि नेचुरल सी बात है, घर से 20 दिन अगर पति बाहर रहेगा, बातचीत नहीं होती है तो प्रॉब्लम होगी, क्वेश्चंस भी अराइज होंगे। तो जब हमारे बीच में ऐसे प्रॉब्लम होने लगी, और ये नेटवर्किंग कंपनीज में काम करते थे, कई लोगों का लाखों पैसा इनके ऊपर चढ़ गया था, क्योंकि कंपनीज तो बंद होके चली जाती हैं और लोग इनके पीछे घूमते थे। तो जब मैं घर पे अकेली होती थी तो पीछे से लोग भी आ जाते थे, वो जिन्होंने पैसे दिए, तो मुझे भी प्रॉब्लम होती थी। तो मुझे ये बहाना दिखा के कि भाई दीपा यहाँ प्रॉब्लम हो रही है तो आप अकेले रहते हो, तो क्योंकि मेरे पेरेंट्स दिल्ली के हैं तो ऐसा करते हैं हम दिल्ली शिफ्ट हो जाते हैं, तो ये प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी, तुम्हारे पेरेंट्स भी घर के पास होंगे, तो मुझे कहीं बाहर रहने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। मुझे ऐसा झूठ बोल के दिल्ली शिफ्ट कर दिया गया।
तो दो हज़ार सोलह या सत्रह का आप जो वक्त बता रहे हैं, तो उस टाइम उनका बच्चों के प्रति भी व्यवहार बदल गया था?
हाँ, बच्चों के प्रति भी व्यवहार बदल सा ही गया था, क्योंकि बच्चों को भी वो समय नहीं देते थे। मेरी बड़ी बिटिया 10-11 साल की है, वो अक्सर पापा को जैसे फ़ोन करना तो उसको भी सही जवाब नहीं देना, झूठ बोल देना, या उसके कहने पे भी रुकना नहीं, इवन बर्थडेज़ वगैरह पे भी वो अपना टाइम नहीं देते थे बच्चों को।
तो आपको क्लियर कैसे हुआ कि कैसे मालूम पड़ा कि उनका अफेयर किसी बाहर की महिला के साथ है?
और फिर मैं बताती हूँ आपको, मेरे हस्बैंड मेरे हस्बैंड ने अगस्त में मेरा घर का नंबर बंद कर दिया था, तो मेरे को थोड़ा प्रॉब्लम हुआ, मैंने भाई वगैरह से कंप्लेन की तो सर्च करा, तो उसके बाद इनको आगरा आके इन्होंने मुझे कॉल किया सितंबर में, तो इनको हार्ट का थोड़ा इशू आ रहा था, तो इन्होंने मुझे कॉल किया, दीपा मुझे ऐसे ऐसे प्रॉब्लम है। तो मैं कहा आगरा में तो मैं इतना नहीं कर पाऊँगी क्योंकि मैं खुद पैरामेडिकल स्टाफ हूँ, दिल्ली में सब कुछ जानती हूँ, हॉस्पिटल सेक्शन, तो आप दिल्ली आ जाओ। लेकिन ये आइडिया नहीं था कि उनको हार्ट का कोई इशू होगा, सो कोई नहीं सोचता इस बारे में। तो जब वो दिल्ली आए तो मैंने उन्हें जयपुर गोल्डन हॉस्पिटल में एडमिट कराया, वहाँ पे उनको एंजियोप्लास्टी के लिए डॉक्टर ने सजेस्ट किया, बट उस हॉस्पिटल में हमारा पैनल नहीं था, तो उनको मैं फोर्टिस हॉस्पिटल में इमीडिएटली शिफ्ट कराया। तो वहाँ पे एंजियोप्लास्टी के लिए लेके गए, लेकिन एंजियोप्लास्टी की सिचुएशन नहीं थी, हार्ट की बहुत ख़राब हो चुकी थी हालत, तो फाइनली हार्ट सर्जरी करनी पड़ी। हार्ट सर्जरी के दौरान जो पॉलिसी के अपडेट थे वो हस्बैंड के फ़ोन पे आ रहे थे, अपोलो पॉलिसी के, तो मुझे फ़ोन चाहिए था क्योंकि मैं वहाँ पे तो बार बार उनसे पूछ नहीं सकती थी, तो वैसे मुझे फ़ोन नहीं दे रहे थे। जब मैं उनसे फ़ोन लेने गई तो आईसीयू में जब थे तो वहाँ पे भी उन्होंने मेरे से बदतमीज़ी की, थप्पड़ वप्पड़ मारा, फ़ोन नहीं दिया। बट फिर डॉक्टर के कहने पे, डॉक्टर दिनेश थे उनके, तो उन्होंने मुझे फ़ोन दिया।
मतलब कुल मिला के आप ये कहना चाहती हैं कि दो हज़ार सोलह या सत्रह में वक्त से लेकर आप वो जो भी कुछ आपके साथ कर रहे थे, आप उसको पेशेंस
पेशेंस सहना पड़ रहा था क्योंकि कोई चीज़ एक्चुअल में नज़र नहीं आती, लेकिन मेरे मेरे सास ससुर नहीं हैं, परिवार के नाम पे कोई बड़ा नहीं है, ले दे के सिर्फ एक हस्बैंड है और दो बेटियां हैं मेरे पास। तो मुझे लग रहा था कि ठीक है, हो सकता है कोई काम का इशू है इसलिए ऐसा बिहेव हो रहा है या जो भी है। मुझे लग रहा था कि ठीक है, थोड़ा बुरा वक्त है, अगर निकल जाएगा तो, क्योंकि दो बच्चों के साथ कोई भी ऐसी आर्गूमेंट में पड़ना हस्बैंड के साथ सही नहीं है।
अभी अब बेटियाँ आपकी कहाँ हैं?
मेरे साथ ही हैं। मेरी बच्चियों को 30 सितंबर 2019 से दिल्ली के किराए के घर में छोड़ के आए हुए हैं मेरे हस्बैंड। दोनों बच्चे मेरे साथ ही रहते हैं और मेरे पेरेंट्स मेरी हेल्प करते हैं।
तो मतलब आपके हस्बैंड उन, उनके शिक्षा से रिलेटेड या उनके खर्चे से कुछ भी उनके बच्चों का?
नहीं, मेरे हस्बैंड ने पिछले तीन साल से बिल्कुल पूरी तरीके से हमें छोड़ रखा है, किसी भी तरीके की कोई मदद नहीं है, कोई कम्युनिकेशन भी नहीं है बच्चों से भी। 2016-17 में मेरे हस्बैंड किराए के घर पे हमें दिल्ली में शिफ्ट करके अपने नेटवर्किंग के काम में लगे हुए थे, लेकिन वो घर पे समय नहीं देते थे, उस वजह से थोड़ी सी लड़ाई झगड़े होते थे, घर पे बिल्कुल नहीं रुकते थे। 2019 में जब उन्हें हॉस्पिटल में मैंने एडमिट करवाया तो उनके मोबाइल से मुझे दो तीन हज़ार की कलेक्शन की फ़ोटोज़ मिली, जिसमें वो किसी लेडी के साथ as a couple as a couple उस फ़ोटोज़ में दिखे हैं और वो फ़ोटोज़ से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उनके रिलेशन बहुत ही चीप थे किसी और महिला के। और वो लेडी को मैं पहचानती हूँ, वो मेरे हस्बैंड के पिछले ऑफिस में उनके साथ एज अ एडवाइज़र काम करती थी और वो लेडी उस मेरे हस्बैंड को 2015 से बहुत अच्छे से जानती है।
तो कभी आ, उस लेडीज़ को लेकर या उनको लेकर आपको कभी कोई शक नहीं हुआ कि इन दोनों के बीच में कुछ ऐसा है?
नहीं, वो तो एक ऑफिशियल वो दिखाया जाता था कि एक ऑफिस में काम करने वाली लेडी है, तो क्योंकि मार्केटिंग के बंदे हैं तो फ़ोन पे बातचीत करना या आउट ऑफ स्टेट होना एक नॉर्मल बात थी, तो कभी ऐसा कुछ बताया नहीं, मतलब नहीं दिखाया गया।
फिर इसके आगे क्या हुआ?
उसके बाद जब मुझे वो फ़ोटोज़ वगैरह मिल गई तो मैंने, अब उस समय आईसीयू में हस्बैंड हैं तो कोई बातचीत हो नहीं सकती थी, तो मैंने अपने ससुराल वालों को बताया, मेरे जेठ और मेरी जो ननंद हैं, तो उन्होंने मुझे बोला कि दीपा इस समय तो कोई सिचुएशन बातचीत की है नहीं, ये भी नॉर्मल नहीं है, अब इसको टेंशन नहीं दे सकते हैं क्योंकि अभी अभी हार्ट का ऑपरेशन हुआ है, तो ऐसा करते हैं कि हम इस मैटर पे एक दो महीने बाद बात करेंगे। मैं कहा ठीक है। लेकिन जब हस्बैंड को मैं डिस्चार्ज करा के घर ले गई तेईस सितंबर 2019 को, एक दिन तो सब कुछ नॉर्मल था, लेकिन पच्चीस तारीख को मेरी बिटिया का जन्मदिन था, पच्चीस तारीख से मेरे हस्बैंड के फ़ोन पे उस लेडी के मैसेज आने लगे। ठीक है, अननोन नंबर था, नाम नहीं था, लेकिन मैसेज उसी लेडी के थे, उसमें बहुत कुछ, हबी आप आगरा आ जाओ, हबी आप कैसे हो, मैं आ रही हूँ, ये सब वगैरह वगैरह बहुत सारी। तो इस बात को जब मैंने मैसेज वो देखा तो मैंने उनको क्वेश्चन क्वेरी करी और मैंने अपने ससुराल से जेठ और अपनी ननद को बुलाया कि भाई ऐसे ऐसे मैटर, और मैंने मैसेज पढ़ा है कि ये तीस तारीख को आगरा चले जाएंगे, इन्होंने हाँ का रिप्लाई किया कि मैं आ रहा हूँ आगरा। वहाँ पे बात बढ़ी थोड़ी सी, मैंने उनको बोला तो उन्होंने बंद कमरे में मेरे जेठ, मेरी ननद और मेरे हस्बैंड ने पता नहीं क्या बात करी, मैं किचन में थी, तो उन्होंने मुझे बोला कि अभी तीस तारीख है और डॉक्टर के पास जाना ही है, उसके बाद हम आके बात करते हैं। लेकिन
जी मैं समझ मैं समझ गया कि आ, वो आपको गुमराह कर रहे थे इस पूरी कहानी में।
हाँ, उसके बाद वो घर नहीं आए।
फिर इसके आगे क्या हुआ कि
तीस तारीख को जब वो हॉस्पिटल गए हैं सारे ननंद, मेरी जेठ, मेरे जेठ और हस्बैंड, उसके बाद वो घर नहीं आए, वो डायरेक्ट आगरा चले गए। आगरा जाने के बाद जब मैंने शाम को फ़ोन किया अभी तक नहीं आया, तो उन्होंने मुझे बताया कि हम लोग आगरा आ गए हैं। फिर मैंने एक डेढ़ महीने तक कंटिन्यू अपने जेठ को फ़ोन किया, हस्बैंड फ़ोन उठा नहीं रहे थे, उठाते थे तो फिर गाली गलौज बदतमीज़ी करते थे।
तो मैंने अपने जेठ को फ़ोन किया, वो उत्तराखंड में कहीं जॉब करते हैं, तो उन्होंने बार बार वो मुझे यही बोलते हैं, अच्छा मैं अब आ जाऊँगा, मैं कल आ जाऊँगा, मैं परसों आ जाऊँगा। ऐसे करते करते डेढ़ महीना हो गया, कोई कम्युनिकेशन नहीं, बच्चों के साथ मैं अकेली घर में थी दिल्ली में। फिर मैंने वुमेन सेल में कंप्लेन करी, जो भी मुझे फ़ोटोज़ मिली थी उसके बिहाफ पे मैंने कंप्लेन करी। वुमेन सेल में पहले तो ये आए नहीं, एक दो बार जब आए तो काउंसलिंग नहीं हो पाई हमारे बीच, क्योंकि मैं उस समय अपना रिलेशन बचाना चाहती थी, मुझे नहीं पता था कि मेरे हस्बैंड ऑलरेडी शादी कर चुके हैं। मेरे को इनके मोबाइल से एक्ट थर्टीन करके कुछ पेपर मिले जो मैंने सर्च करे, तो अब मेरे को आगरा फैमिली कोर्ट से अपने हस्बैंड और उस लेडी के कोर्ट मैरिज के पेपर्स मिले जो कि 26 अगस्त 2019 के हैं। आगरा कोर्ट से, फैमिली कोर्ट से मुझे डाइवोर्स के भी पेपर मिले अपने लिए, जिसका हिंट भी मुझे मोबाइल से ही मिला था।
तो कुल मिलाकर आप ये कहना चाहती हैं कि वो आपके साथ धोखाधड़ी कर रहे थे।
हाँ, वो मेरे साथ रहते हुए, मेरे साथ बच्चों के साथ रहते हुए, इवन हमें रेंट के घर पे शिफ्ट करके विद वेल प्लान, उनका बहुत बड़ा प्लान था दोनों का कि मुझे 2017 में शिफ्ट कर दिया जाए और 2017 में ही मेरे लिए हिडन मोड पे डाइवोर्स केस डाल दिया और मेरे साथ ही रहते थे नॉर्मली जैसे रहते हैं। और वो सारे पेपर मुझे जब मिले हैं तब मुझे वो पूरी स्टोरी समझ आई कि दोनों ने मिल के कैसा प्लान किया मुझे दिल्ली शिफ्ट करना, यहाँ पे डाइवोर्स लेना। बट वो बाय चांस वो पहला जो डाइवोर्स था वो कैंसिल हो गया। जो पहला डाइवोर्स था वो जुलाई 2019 में कैंसिल हो गया। उसके बावजूद उसके बावजूद दोनों ने नेक्स्ट मंथ कोर्ट मैरिज कर ली।
तो अब क्या है, आपने क्या सोच रखा है आगे इस रिश्ते के बारे में?
मेरे रिश्ते में अब कुछ ऐसा है नहीं कि जिसके लिए सोचा जाए, क्योंकि मेरे बच्चों से भी उसका उनका कोई अटैचमेंट नहीं है। अगर होता तो अब तक वो बच्चों के लिए तो कोशिश करते। हम दो ढाई साल से अकेले ही रह रहे हैं। इवन जब मैंने, मेरे को जब दूसरे डाइवोर्स के बारे में पता चला, दूसरा डाइवोर्स भी डाला, वो भी हिडन मोड पे डाला, उसके लिए भी मुझे कोई जानकारी नहीं दी गई। मैं वुमेन सेल में घर बचाने की कोशिश कर रही हूँ, यहाँ पे डाइवोर्स चल रहा है।
तो आप नहीं चाहते कि वो बच्चों को सपोर्ट करें या बच्चों के खर्चे उठाएँ वो?
नहीं, खर्चे वो उठाएं, लेकिन वो बच्चों के साथ रह, बच्चों के से कोई अटैचमेंट ही नहीं है ना, वो बच्चों के साथ रहना ही नहीं चाहते हैं।
तो आप कोई कार्रवाई नहीं चाहते सरकार के प्रति कि वो उन वो, वो बच्चों के प्रति खर्चा दें उनकी शिक्षा से रिलेटेड या उनके खर्चों से रिलेटेड?
मैं चाह मैं चाहती हूँ कि मेरी दोनों बेटियाँ हैं, छोटी हैं, अभी उनकी ज़िंदगी शुरू हुई है और मैं अकेली लेडी हूँ, मैं उन बच्चों को छोड़ के जॉब भी नहीं कर सकती। तो मैं चाहती हूँ कि मुझे सरकार की तरफ से अपनी बच्चियों के लिए कोई तो मदद मिले, या तो लीगल कोई मदद मिले या मेरी बेटियों के लिए कोई भी मदद, उनकी शिक्षा के लिए ही मिल जाए।
तो जैसा कि आपने सुना, दीपमाला जी ने अपनी वैवाहिक परिस्थितियों और अपनी वैवाहिक जीवन के बारे में बहुत कुछ बताया कि उनके हस्बैंड ने उनके संग धोखाधड़ी करी, किसी दूसरी महिला के साथ उन्होंने ब्याह किया, जिसको लेकर वो सरकार से चाहते हैं कि उनकी बच्चियों को न्याय मिले, उनको न्याय मिले। प्रातः दर्पण न्यूज़ से विशाल गोस्वामी की रिपोर्ट, आगरा।